दिलिश इनाप घोटाने केस में आमादमी पार्टी के एक और नेता को एडी का स्तमन गोवा चुनाव में इंचाज रहे आप विधाई गुर्गेश पाथक पूछताच के लिए एडी दफ्तर पहुचे केजरिवाल के लिजी सचीव विभब कुमार से भी पूछताच लोग सभा के लिए आमादमी पार्टी का कैमपेंग लॉंच हुआ जेल का जवाब गोट से चलेगा कैमपेंग इसे ही बनाएगी आमादमी पार्टी चुनावी नारा इस कैंपेंग के तहट आम आदमी पाथी एक एक घर में जाकर बात करेगी उन्हें समझाएगी इस पूरे संघर्ष को गोट में बदला जाएगा केज रिवाल की गिरफ्तारी को लेकर मंतरी सौरभ भारत द्वाज ने कहा पुराने मोड में आ चुकी है आम आदमी पाथी बिजेपी की उल्टी गिलती शुरू आम आदमी पाथी सांगस संघे सेंग का बिजेपी पर बहुत बड़ा आरोप गहा चुनावी बॉंड के जरिये बिजेपी ने घोटाला किया बिजेपी सबसे बड़ी घोटाले बास पाथी संजे सिंग ने कहा घाटे वाली कमपनियों ने BJP को चंदा दिया कुछ कमपनिया ऐसी भी हैं जिनोंने मुनाफिस ज्यादा BJP को चंदा दिया गए इन कमपनियों को टेक्स में छूट दी गई दिल्ले विधान सभा के विशेश सत्र में हंगाने के बार BJP विधायक बाहर निकाले गए हैं स्वास सिवाओं को लेकर बुलाए गए विशेश सत्र में BJP विधायकों ने दिखाए प्लेकार BJP विधायकों का आरोप जल बोर्ट के 28,000 करोर का पता लगाने के लिए ओडिट हो लेकिन हमें बाहर निकाल दिया किया आप सांगस संजे सिंग को जटका गुजराच विशेव द्याले मान हानी मामले में संजे सिंग की आजका सुप्रिम कोर्ट सिखारिज पी-म मोदी की डिगरी पर विवादि टिपनी का मामला प्रदार मत्री मोदी की थोड़ी देर में 36 गड़ के बस्तर में होगी शंकनार महा रैली आज शाम को पाच बजे महाराश्ट के चंद्रपूर में करेंगी रैली विजेपी के लिए वोट की अफील करेंगी कॉन्णाब से बिजेपी सांग सब साक्षी महाराज ने कहा हिंदू राष्ट नहीं राम राज्य चाहिए 22 जन्वरी को राम राज्य की स्थापना हुई है पी-मोदी इश्वर का अफ्तार कॉन्ग्रेस के चुनावी घोष्णापत्र की जेपी नडडा ने की मुस्लिम लीग से तुलना कहा कॉन्ग्रेस को लोगों ने नकार दिया गे वो अब भी मुस्लिमों के तुष्टी करण में जुटिबूई है कल पी-म ने भी दिया था यही बयात कॉन्ग्रेस के मैनिफेस्टो को मुस्लिम लीग से जोड़ने को कॉन्ग्रेस ने बताया शर्मना कहा घोष्णापत्र से घबरा गए है पी-म हिंदू-मुस्लिम की विभाजनकारी बाते कर रहे हैं चुनाव आयोक से इसकी शिकायत करेंगे बीजेपी नेता मनोश दिवारी ने कहा देश की जनता को पी-म मोदी की गारंटी पर पूरा भरोसा तीस्टी बार पी-म बनने जा रहे हैं नरेंद्र मोदी जो कहते हैं वो करके दिखाते पार्टी छोड़ कर जा रहे हैं नेताओं पर एस्पी नेता शिपाल सिंह यादव का वार बोले पार्टी वही छोड़ कर जा रहे हैं जिनका कोई अस्तित्व नहीं है बेते आदित यादव के चुनाव लड़ने के संकेत भी दिये बीजेपी नेता सुबरत पाठक का अखिलेश पर हमला कहा हमारे नेता काशी को क्योटो बनाना चाहते हैं लेकिन अखिलेश यादव पाकिस्तान बनाना चाहते हैं बेटे के बाद अब चौधरी बिरेंद्र सिंग भी कॉंग्रेस में वापसी करेंगे हिसार से बिजेपी सांगसत बिरेंद्र सिंग भी हाल ही में कॉंग्रेस में शामिल हुए थे आज मद्यपदेश में दो जन सभाओं को समोधित करेंगे राहुल गांदी दो पहर दो बज़े सिवनी और शाम चार बज़े शेह डोल के बाण गंगा मेला ग्राउंड में करेंगे चुनावी सभाओ रशांद किशोर का राहुल गांदी को सुझाव कहा अगर इस बार भी नहीं मिलते हैं अच्छे नतीजे तो राहुल गांदी को ब्रेक ले लेना चाहिए